तो प्रेंज दिस इस नर्दे बुर्वाल वेलकम बैक तो माई चैनल नरो जॉटा ब्लॉग दोस्तों फाइनली टाटा अल्ट्रोस लाउंच होने जा रही है 20 जैनवरी 2020 न्यू येर में टाटा अल्ट्रोस के चाने वालों के लिए बहुत ही जबरदस कुद्ध ने हो जाए दोस्तों इसके लाउंचिंग में डिले क्यों हुई है इसके क्या इंजन ओप्सन होंगे क्या डिजाइन होंगे एक एक जानकारी आपसे शेयर करने वाला हूँ बने रहे हैं मेरे साथ वीडियो के अंतर तक और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो प्लीज सब्सक्राब कीजे मेरे चैनल लरूज आटा ब्लोग को और साथ मैं बेल आइकन का भी बटन दवा दिजे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आ अपनी प्रीमियम मोस्ट अवेटेड हैजबेक का टाटा इल्ट्रोज को लांच करने वाली है 20 जैनवरी 2020 को जिसे काफी लंबे समय से इंतजार किया जा रहा था और अब जाकर यह इंतजार पूरा होनी जा रहा है दोस्तों रिसेंटली कमपनी ने इसका एक टीजर जारी किया गयता है और प्रोडिक्शन मॉडल 45X कॉंसेट मॉडल से काफी रिजेंबल करता है जिसे आटो एक्सपोर 2018 में सबसे पहले सो केस किया गया था इसके अलाबा कमपनी ने 2019 जेनेवा मोटर सो में कार के प्रोडिक्शन कि बात करें तो लेंथ 3988 mm, width 1754 mm, height 1505 mm, wheelbase 2501 mm, boot space 341 liters दी गई है जहां तक इंजन और पावर की बात की जाए तो टाटा एल्ट्रोज आ रही है थ्री PS6 compliant engine के साथ पहला Tata Tiago वाला 1.2 liter दूसरा Tata Naxon वाला 1.2 liter टूबो चार्ज पैट्रोल इंजन एंड दीसरा 1.5 liter डीजल इंजन के साथ Transmission की बात की जाए तो इसमें 5-speed manual and EMT का भी option दिया जा सकता है इंटीर के अगर हम बात करें तो ये काफी हद तक Tata Naxon से resemble करता है इसमें floating touch infotainment system बिल्कुल हूँ बहूँ Tata Naxon जैसे ही दिया गया है जो की Apple CarPlay, Android Auto, Navigation, Bluetooth Connectivity, Radio FM, AUX and USB को सपोर्ट करता है इसके अलावा बहुती sporty, tiltable, three spoke, steering wheel दी गया है जिसके left side audio mounted control and right side cruise control की सुविदा दी गई है और इसमें eco mode के अलावा wireless charging की सुविदा भी दी जा सकती है दोस्तों और ambient light भी इसमें दी गई है और instrument cluster की बात करें तो ये काफी हद तक Tata Harrier से resemble करता है दोस्तों Tata Ultros के अगर हम seats की बात करें तो यहाँ पे आपको leather fabric combination में अपोस्तों प्रॉबाइट की गई है Tata Ultros में अगर हम safety features की बात करें तो इसमें dual airbag, ABS with EVD, reverse parking sensors, reverse parking camera, seat belt reminder, driver site and co passenger site, door अजर warning, speed alert system, Isopic Child seat encourage, keyless entry, engine immobilizer, front impact beam, side impact beam जैसे safety features दी जा सकती है Tata Ultros का सीधा सीधा मुकाबला इस segment में पहले से मौजूद मारूती सुजू की बले नो Hyundai i20 and Hyundai Jazz जैसी कारों से होगा Tata Ultros की expected pricing की बात करें तो इसकी pricing जा सकती है 5.50,00,00,00 to 7.50,00,00,00,00 एक शोरों डिली ये थी दोस्तों छोटी से अपडेट Tata Ultros के बारे में जानकारी आपको कैसे लेगी नीचे comment section में जरूर बताएगा दोस्तों और एक like तो बनता है कर दोटी की बारे में जरूर भारे में जरूर आपको कारा है